प्लीज सब्सक्राइब दी चैनल एंड हिट लाइक बटन जहन दोस्तों तो कैसे हैं आप सब आज फ़र से हम लोग टीम रॉकेट के एक लीडर से बैटल करने वाले हैं लेकिन गेम में काफी सारे अपडेट्स आचुके हैं और इन लीडर्स को काफी सारे नए और स्ट्रॉंग पोकेमोंस भी मिल चुके हैं और इसी के साथ इस गेम में आया है एक 12 किलोमीटर एक जिसमें से शांदार डाक टाइप पोकेमोंस निकलेंग यार और जो मेरे फेवरिट हैं उनमें से एक तो है सैंडाय जो ही क्रोकोडोग बनेगा जो आश के पास था दूसरा पॉनियार जो बाइशाप बनेगा जिसने मतलब कालोस रीजन में कही बार उसे तगड़े तरीके से देखा वाया है और उसमें कही बार गृरेंजा से फाइड भी कियी और यहां तक कि कही सारे पोकेमोंस की बैंड बजा दी और तीसरा एक वल्चा टाइप का पोकेमों है उसका नाम मंडी बज है उसके वालफॉम का नाम वो भी मेरे साबसे साही है ग्रेट लीग के लिए तो फिलहाल फ्रे मैं बहुत ही तगड़ा ब्लास्टोइज है अलब बड़ी मुश्किल से बच बच के लड़ रहा हूं है इससे और या इस पर जादा किसी मूप्स का असर भी नहीं हो रहा है पाय टाइप मूप्स से तो उसे कोछ खत्रा ही नहीं इसलिए मैं ड्रागन क्लो यूज कर रहा हूं इस पर शलो देखते हैं मैंने इस वीडियो पर एम किया है कि मैं अपने अकेले एक चारजार्ट से अर्लो की पुरी टीम को हरा हूंगा ग्रावलेट को तो हरा जिया है होप सो ब्लास्टोइज भी ने पड़े आए है क्योंकि मेन और सबसे स्ट्रॉंग पोकेमोन इसका ब् प्रेंड्स सील टाइप पोकेमोन हैं अच्छा हुआ हमने इस कुईक मूव में फायर स्पिन लिया हुआ है तो काफी जल्दी टैमेज देंगे चारजार्ट के पास जादा पार बची नहीं और फ्रेंड्स यह तो ड्रो होका है और इसी के साथ हम जीत चुके हैं मैंने अप 12 km का एग